हेलो स्टूडेंट्स, तो आज का हमारा क्वेश्चन है two x square minus three x y plus four y square this is equals to three and x square plus x y minus eight y square this is equals to minus six. हमें यहाँ पर स्टूडेंट्स एक्स और वाई की वैल्यूज को फाइंड आउट करना है। तो देखिए स्टूडेंट्स, इस वाली प्रॉब्लम को हम किस प्रकार से सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले मैं मान लेता हूँ यहाँ पर हमारे पास ये वाली इक्वेशन फर्स्ट है, इस वाले इक्वेशन को सेकंड। अगर आप ध्यान से देखते हैं स्टूडेंट्स तो यहाँ पर हमारे पास फोर है एंड यहाँ पर हमारे पास एट है एंड यहाँ पर हमारे पास थ्री है, यहाँ पर हमारे पास सिक्स है। मतलब फोर का दो गुना हमारा यहाँ पर मौजूद है और इस थ्री का दो गुना हमारे पास यहाँ पर मौजूद है। तो अगर मैं इक्वेशन फर्स्ट में इक्वेशन फर्स्ट में अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूं टू से तो ये हमारे पास एट हो जाएगा और ये हमारे पास सिक्स हो जाएगा। तो देखिए इससे हमें बेनिफिट क्या मिलने वाला है। इक्वेशन फर्स्ट को मैं टू से मल्टीप्लाई करूंगा तो यहाँ पर आएगा हमारे पास four x square minus three, three नहीं आएगा स्टूडेंट्स, यहाँ पर क्या आ जाएगा सिक्स आ जाएगा। यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास six x y plus and four को टू से मल्टीप्लाई करेंगे आएगा eight y square and this is equals to three को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा सिक्स। एंड इक्वेशन सेकंड को मैंने एज इट इज रखा, x square plus x y plus eight, sorry students यहाँ पर माइनस है तो यहाँ पर आएगा हमारे पास minus eight y square and this is equals to minus six. अगर मैं अब इस वाली इक्वेशन में ये वाली इक्वेशन ऐड कर देता हूँ, तो अगर मैं इन दोनों इक्वेशंस को ऐड करता हूँ तो देखिए हमारे पास ये जो प्लस का सिक्स और ये जो माइनस का सिक्स है, प्लस वाला सिक्स माइनस वाले सिक्स से कैंसिल हो जाएगा और plus eight y square minus eight y square से कैंसिल हो जाएगा। तो हमारे पास यहाँ पर आएगा फोर एक्स स्क्वायर और ये एक्स स्क्वायर हो जाएगा फाइव एक्स स्क्वायर एंड यहाँ पर माइनस सिक्स एक्स वाई और यहाँ पर प्लस एक्स वाई, तो हमारे पास हो जाएगा minus five x y and this is equals to zero. अब यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो फाइव एक्स कॉमन आ जाएगा और फाइव एक्स स्क्वायर को फाइव एक्स से डिवाइड करेंगे तो आएगा एक्स और माइनस फाइव एक्स वाई को फाइव एक्स से डिवाइड करेंगे तो आएगा माइनस का y and this is equals to zero. यहाँ पर देखिए five x into x minus y का प्रोडक्ट जीरो के बराबर है, तो इसका मतलब है या तो फाइव एक्स जीरो के बराबर होगा या एक्स माइनस वाई जीरो के बराबर होगा। यहाँ से आप सिंपली कह सकते हैं कि x किसके बराबर होगा, जीरो के बराबर, और यहाँ से आप कह सकते हैं कि x बराबर होगा y के। तो हमारे पास यहाँ पर दो केस आ रहे हैं, एक तो x is equals to आ रहा है zero and x is equals to आ रहा है y। तो देखिए सबसे पहले मैं केस फर्स्ट को सॉल्व करता हूँ। तो केस फर्स्ट मैंने मान लिया कि x is equals to zero. अगर मैं x की वैल्यू, अब चाहे इस वाली इक्वेशन का यूज करिए चाहे इस वाली इक्वेशन का यूज करिए, ये आपकी मर्जी है।
तो मैं इक्वेशन फर्स्ट का यूज कर रहा हूँ। तो अगर मैं इक्वेशन फर्स्ट में x की जगह जीरो पुट करता हूँ, मतलब यहाँ पर भी जीरो पुट करूंगा, यहाँ पर भी जीरो पुट करूंगा, तो ये तो पूरा क्वांटिटी जीरो हो जाएगी और ये भी पूरी क्वांटिटी जीरो हो जाएगी। लेकिन अगर आप इस वाले एक्सप्रेशन को देखेंगे फोर वाई स्क्वायर, तो ये रह जाएगा, तो हमारे पास आएगा four y square is equals to three, and यहाँ से वाई स्क्वायर की जो वैल्यू आएगी वो आएगी थ्री अपॉन में फोर, एंड यहाँ से y की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी plus minus three square root of three and divide by two. तो हमारे पास ये y की वैल्यू आ गई। तो अगर x की वैल्यू जीरो है तो y की value plus minus square root of three divide by two. Clear students? आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि x zero y plus square root of three by two and x zero y minus square root of three by two. तो मैंने दोनों सॉल्यूशंस को अलग अलग ना लिख के एक ही साथ लिख दिया है। अब बात करते हैं केस सेकंड की। अगर मैं केस सेकंड की बात करता हूँ, केस सेकंड, केस सेकंड क्या है हमारे पास, x is equals to y, x is equals to y। अगर x और y बराबर है तो फिर से आप इन दोनों में से किसी भी इक्वेशन का यूज कर सकते हैं, पर मैं यहाँ पर पहले फर्स्ट इक्वेशन का यूज ही कर रहा हूँ दोबारा से। तो two x square and minus, यहाँ y की जगह भी क्या पुट करेंगे x, तो x into x x square, तो हमारे पास आ जाएगा three x square plus and y की जगह भी क्या पुट करेंगे x, क्योंकि x और y आपस में क्या है बराबर है, तो यहाँ पर आएगा four y square and this is equals to three. अगर आप इन दोनों एक्सप्रेशंस को देखते हैं ध्यान से, इन दोनों एक्सप्रेशंस को two x square plus four x square, ये कितना हो जाएगा सिक्स एक्स स्क्वायर, और सिक्स एक्स स्क्वायर में से थ्री एक्स स्क्वायर को माइनस करेंगे तो हमारे पास आएगा three x square and this is equals to three. यहाँ से हमारे पास एक्स स्क्वायर की वैल्यू आएगी वन और एक्स की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास प्लस माइनस वन। तो x की वैल्यू प्लस माइनस वन आ रही है और x और y बराबर है, तो x बराबर है y बराबर है प्लस माइनस वन, तो हमारे पास जो सॉल्यूशन हो जाएगा x भी वन तो y भी वन, और दूसरा सॉल्यूशन हो जाएगा x माइनस वन तो y भी माइनस वन। तो हमारे पास फाइनली चार सॉल्यूशंस आ रहे हैं, दो सॉल्यूशंस तो ये हो गए एंड दो सॉल्यूशंस हमारे पास ये हो गए। तो यही मेरा फाइनल आंसर है। आई होप स्टूडेंट्स आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर यार आप लोगों को वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड वीडियो को लाइक कर देना। तो मिलते हैं अगली नई वीडियो में एक और नए क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।